Hello student, target with Alok live session में मैं एपी मौर्य आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज का सेशन हमारा बड़ा मज़ेदार है, ठीक है। और इसी के साथ ही साथ सबको आज के दिन यानी होलिका दहन की सबको ढेर सारी शुभकामनाएं हमारे संपूर्ण चैनल के सभी टीम की तरफ से। तो फटाफट सभी लोग लाइव हो जाएं। <clears throat> हम लोग आज बात करेंगे, जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा है और यहाँ चैप्टर का नेम लिखा हुआ है स्टेटमेंट एंड अजम्पशन। कथन, देखें स्टेटमेंट एंड अजम्पशन को हम दो तीन नामों से अक्सर एग्जाम में देखते हैं। एक कथन एवं पूर्वधारणा के नाम से दिखाई देता है, है ना। और यही अजम्पशन हिंदी में पूर्वानुमान लिखा भी मिलता है या अनुमान लिखा भी मिलता है। तो ये तीनों शब्दावली सेम है, ये तीनों शब्दावली सेम है। तो कथन, ठीक है, कि दे करके पूर्वानुमान, हम लोगों ने इससे पहले न्यायवाक्य पर बात किया, इससे पहले हमने स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन पर बात किया। तो कंक्लूजन यानी निष्कर्ष पर बात करते समय ही हमारी थोड़ी सी चर्चा हुई थी कि कथन के बाद कंक्लूजन आता है, कथन के बाद परिणाम आता है, लेकिन अनुमान जो होता है वो कथन के पहले का भाव होता है। जैसे कि एक प्रकार से इसका पहले बेस समझ लें कि कथन है, ये स्टेटमेंट है, कथन है, कथन के ही आधार पर निकल करके निचोड़ के रूप में हमारा परिणाम जो होता है वो निष्कर्ष के रूप में होता है। निष्कर्ष क्या होता है? संभावित परिणाम। निष्कर्ष क्या होता है? संभावित परिणाम। दिए गए स्टेटमेंट यानी कथन के आधार पर निश्चित रूप से जो निष्कर्ष परिणाम निकलने की संभावना होती है वही हमारा निष्कर्ष होता है। लेकिन अनुमान यानी अजम्पशन यानी पूर्व धारणा, जैसा कि इसका नाम से ही आप टैली कराएं, पूर्व धारणा, पूर्व यानी पहले का, धारणा यानी विचार, यानी कथन के पहले का भाव या कथन के पहले का विचार हमारा पूर्व धारणा या पूर्वानुमान होता है। तो हमारा पूर्वानुमान, पूर्वानुमान कथन के पहले का भाव होता है, कथन के पहले का विचार होता है, कथन के कहने का एक प्रकार का औचित्य होता है। यानी हम ये अनुमान लगाते हैं कि इस कथन को कहने की जरूरत क्यों पड़ी। ठीक है, ध्यान से समझना, बहुत सारे स्टूडेंट इस दो में गलती कर जाते हैं। गलती क्या करते हैं कि वास्तव में वो एक ही नजरिए से दोनों को देखने की कोशिश करते हैं। तो दोनों को कंक्लूजन क्या है अलग तरीके से हमने समझा, अजम्पशन क्या है अलग तरीके से हमें समझना है। सबसे पहले तो दोनों की कैटेगरी को अलग करना सीखें, तब दोनों को उसके ढांचे में समझना आसान हो जाएगा। ठीक है, हमने इससे पहले कंक्लूजन को देखा कि कथन के ही आधार पर, दिए गए कथन के आधार पर निकला हुआ सत्य या निकला हुआ संभावित परिणाम हमारा कंक्लूजन होता है। कि जितनी बात कथन के आधार, जो कथन में सूचना दी गई है उसके आधार पर हम कितना निचोड़ निकाल सकते हैं। एक प्रकार से आप समझो कि अगर कथन एक प्रकार का गन्ना है तो गन्ने से निकलने वाला जूस, गन्ने से निकलने वाला जूस उस कथन का परिणाम है, यानी कंक्लूजन है, यानी निष्कर्ष है, ठीक है। लेकिन जिस मूड में हम गन्ना खरीदे हैं तो गन्ने खरीदने की, गन्ने की कई वजह हो सकती है। जरूरी नहीं कि हमारा निश्चित रूप से जूस ही पीने का मन हो। हो सकता है कि हम गन्ना बोने के लिए खरीदे हों, हो सकता है कि गन्ने से हम गुड़ तैयार करने के लिए किए हों। यानी जो भाव उसके पहले का जो विचार होता है, आप जानते हैं कि हम अपने जीवन में कोई भी कार्य करते हैं तो निश्चित रूप से, निश्चित रूप से हम अपने आप को एक अनुमान, एक परिणाम में रख कर रखते हैं। जैसे हमें घर जाना होता है, ये हमारा अनुमान होता है, ये हमारी सोच होती है, तो उसके लिए हम बस पे बैठते हैं। तो जो बस पे हम बैठे हैं तो क्यों बैठे हैं, उसका अनुमान है कि घर जाने के लिए। तो बहुत सिंपल तरीके से मैं इसमें आपको चार छः दस लाइनें लिखाकर रटने के लिए नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं चाहूँगा कि आप स्टेटमेंट से जुड़िए और उसको अच्छी तरह से समझने की कोशिश करिए। जैसे एक प्रकार से, जैसे कथन और निष्कर्ष और इसमें अंतर क्या होता है, ध्यान से समझना। ये होता है कथन के बाद आता है निष्कर्ष, और अनुमान जो होता है वो कथन के पहले का भाव यानी कथन के पहले का विचार होता है, ठीक है। तो दोनों में इस बात को एक स्पेशल रूप से अंतर करना है, और अंतर हमने कंक्लूजन में भी देखा था, तो उसी अंतर के आधार पर आज हम लोग अजम्पशन यानी पूर्व धारणा की कंडीशन को समझेंगे, ठीक है। और इसी के साथ आज की क्लास के बाद एक गट्स, एक पावर आप बनाइए कि इस क्लास के बाद आपको किसी भी तरह के अजम्पशन वाले प्रश्न में कोई समस्या ना हो। ध्यान रखना, मेरी कही गई बातों को रटने की कोशिश मत करना, क्योंकि रटने की कोशिश करोगे तो जिन क्वेश्चनों पर हम बात करें हैं उसी पर आपकी बात क्लियर हो पाएगी। और मैं ऐसा चाहता हूं कि हम इस तरह से इसको बेस को समझें कि इसकी के आधार पर चाहे अजम्पशन के जितने भी प्रश्न दिए जाएं, सारे प्रश्न हमसे खटाखट हल होते जाएं। तो फटाफट से आते हैं और आज का सेशन शुरू करते हैं, ठीक है। आज का सेशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन, क्वेश्चन किस तरह के रहेंगे, जैसे दिया गया है निर्देश, तो आप समझ ही रहे हैं कि सभी का निर्देश लगभग एक जैसा रहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में एक कथन और उसके बारे में दो पूर्व धारणाएं, एक और दो दी गई है। आपको दिए गए कथन और दी गई पूर्वधारणाओं को ध्यान में लेकर उन दो पूर्व धारणाओं में से कौन सी कथन में अंतर्निहित है इसका निर्णय करना है, ठीक है। कौन सी कथन में अंतर्निहित है इसका, तो कथन पर ही एक बात बेस समझना कि हमें हर हाल में, हर हाल में हमें कथन के ही आधार पर निष्कर्ष का चयन करना है और कथन के ही आधार पर हमें पूर्वानुमान का चयन करना है। ठीक है, पूर्वानुमान का ये सटीक और सीधा संबंध होना चाहिए, जो कि पूर्वानुमान या धारणा वही सही मानी जाएगी जो कथन के भाव को सही तरह से प्रकट कर रहा हो। यानी कथन को कहने का एक प्रकार का औचित्य, उस कथन को कहने का कारण एक प्रकार से पूर्वानुमान होता है। ठीक है, तो यहां पर क्वेश्चन को लेकर के अगर चलें तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन को लेकर देखें कि इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा हम आपके लिए और इनको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं कि चीजें आपकी क्लियर हो जाएं। ठीक है, यहां पर स्टेटमेंट क्या है, यहां पर कथन दे रखा है, ये स्टेटमेंट है, कथन है कि मोहन ने अपनी पुत्री के विवाह के अवसर पर लगभग 200 लोगों को निमंत्रित किया। मोहन ने अपनी पुत्री के विवाह के अवसर पर लगभग 200 लोगों को निमंत्रित किया और पास के एक होटल में लगभग 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था की। नजदीक के एक होटल में 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था की। क्यों व्यवस्था की? क्योंकि उसने अपनी पुत्री के विवाह के मौके पर 200 लोगों को निमंत्रण दिया है। ठीक है, उसी लिए होटल में 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था की। और अब पूर्व धारणा, पहली पूर्व धारणा जो है कि मोहन द्वारा निमंत्रित बहुत से लोग विवाह अवसर के दिन अनुपस्थित रह सकते हैं। ध्यान से समझना, अनुपस्थित रह सकते हैं ये वाली बात की जरूरी नहीं कि सभी लोग आए, हो सकता है कुछ लोग अनुपस्थित हो जाएं, लेकिन ये वाला थिंक जो है ना, ये कंक्लूजन का थिंक है, निष्कर्ष का तरीका है कि पता नहीं लोग आए कि ना आए। बात समझ में आए? अनुमान कैसे कैच करेंगे? अनुमान ये करेंगे कि ये जो मोहन ने निमंत्रण दिया है और जो होटल में 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था की है, तो ये व्यवस्था क्या मानकर किया होगा? यानी ये जो कथन वाली सिचुएशन हमारे सामने दिखाई गई है, इस सिचुएशन के आधार पर क्या ये सिचुएशन इसीलिए है कि अनुमान ये है कि मोहन द्वारा निमंत्रित बहुत से लोग अनुपस्थित रहेंगे, क्या इस वजह से 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था करेगा कोई? नहीं ना। अगर इतना शंका होता, इतना सुबह होता तो 10-5 थाली कम की व्यवस्था करता, है ना, 180 भोजन थाली भोजन की व्यवस्था करता। 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था क्यों करेगा कोई बंदा? 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था तभी करेगा जब उसे यकीन होगा कि हमारे द्वारा निमंत्रित सभी लोग आएंगे। आए या ना आए, याद रखना, आए या ना आए परिणाम कंक्लूजन की बात है। लेकिन मैं व्यवस्था 200 लोगों के भोजन की कर रहा हूं तो ये मानकर करूंगा कि 200 लोग भोजन, 200 लोग निमंत्रण जो दिए हैं वो आएंगे भोजन करने। आए या हो सकता है एक भी ना आए, लेकिन हमारा व्यवस्था का अनुमान क्या होगा? हम जो कार्य कर रहे हैं क्या करेंगे, यही मानकर करेंगे, तो यहाँ पर एक गलत हो जाएगा। दूसरा, मोहन द्वारा निमंत्रित अधिकांश लोग विवाह अवसर में आएँगे, तो इसकी व्यवस्था देखकर तो हम ये कह सकते हैं ना कि अधिकांश लोग विवाह समारोह में आएँगे, क्योंकि उसने 200 लोगों को निमंत्रण दिया है और होटल में 200 लोगों के भोजन की व्यवस्था की है। तो निश्चित रूप से हमारा ये दूसरा दूसरा अनुमान सही माना जाएगा। तो दूसरा अनुमान दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम क्या देंगे कि यदि केवल पूर्वधारणा दो अंतर्निहित है तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा, बी। हमारा ऑप्शन बी सही जवाब माना जाएगा, ऑप्शन बी सही जवाब माना जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने है स्क्रीन पर, बोर्ड पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, कह रहा है, कथन है, हमारी 20 प्रतिशत छूट की पेशकश का लाभ उठाने के लिए हमारे यहाँ 30 नवंबर से पहले दाखिला लें। और आगे ये सेंटेंस जो दे रहा है डैश दे करके लिखा हुआ है, एक कोचिंग क्लास का विज्ञापन। एक कोचिंग क्लास विज्ञापन दे रही है कि अगर आप 20% की छूट का लाभ उठा रहे, उठाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ 30 नवंबर से पहले दाखिला यानी एडमिशन अगर आप ले लेते हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो 20% का डिस्काउंट अगर आप चाहते हैं तो 30 नवंबर से पहले हमारे यहाँ एडमिशन ले। एक कोचिंग ने ऐड दिया हुआ है, विज्ञापन किया हुआ है। तो जब कोचिंग ऐड दे रहा है ना, तो हमें थोड़ी देर के लिए आप चीजों को देखते समझते हो सही है, लेकिन आप श्रोता बनकर के इस सेंटेंस को, कथन को पढ़ते हो और श्रोता की ही तरह से आप इसका कंक्लूजन या अजम्पशन निकालने की कोशिश करते हो। भाई मेरे सही है, लेकिन आप उसी के साथ साथ एक काम और करना कि श्रोता भी बन जाना और अगर चीजें ना समझ में आए तो एक बार वक्ता भी बन जाना। वक्ता मतलब यही सेंटेंस अगर आप बोल रहे हो तो क्या भाव होने चाहिए, ये बात आपको ज्यादा बेहतर समझ में आ जाएगी। एज ये जैसे मान लो आप कोचिंग के संचालक होते और आपने ऐड किया होता अपनी कोचिंग का इसी सेंटेंस के साथ कि हमारे यहाँ 20% का आप डिस्काउंट चाहते हैं तो फिर 30 नवंबर से पहले एडमिशन ले लेना होगा। अब आप सोचो कि अगर आप जो ऐड दे रहे हो वो क्या मान कर दे रहे होगे, आपके दिमाग में चल क्या रहा होगा जिसकी वजह से आप ये सेंटेंस, इस सेंटेंस के साथ आप विज्ञापन दे रहे हो, क्योंकि इसका कोई औचित्य तो होगा, वरना कोई और सेंटेंस आप उठाते ना अपने प्रचार के लिए, अपने ऐड के लिए। आखिर आपने यही सेंटेंस उठाया है तो इसका मतलब है कि इस सेंटेंस को लेकर के आप कुछ लाभ चाहते हैं। वो लाभ किस तरह का होगा उसे हम दिए गए अनुमान में से तलाशेंगे।
तो वक्ता भी बन के देख लेना, श्रोता भी, कि मतलब यही कथन एज ए स्टूडेंट आप पढ़ करके क्या अनुमान लगाएँगे, इस नजरिए से भी देख लेना। और यही सेंटेंस आप कोचिंग संचालक होते अगर बोले तो क्या अनुमान होगा, तो दोनों पर से आपको अच्छी तरह की सुन करके क्या अनुमान लगाया जा सकता है, या वही सिचुएशन हमारे सामने हो तो क्या अनुमान मान करके हमें काम कर रहे होंगे, दोनों तरह से देखना। तो यहाँ पहली पूर्व धारणा क्या कह रहा है, छूट की पेशकश अच्छे छात्रों को भी आकर्षित करेगी। और अच्छे छात्रों से मतलब किसका है जी? अच्छे छात्रों से मतलब चाहे पैसे में अच्छे ले लो, चाहे शिक्षा में, एजुकेशन में अच्छे। तो यहाँ पर ध्यान देना, डिस्काउंट, डिस्काउंट सामान्यतः आप देखते होंगे कि डिस्काउंट सभी को आकर्षित करता है, डिस्काउंट सबको अच्छा लगता है कि भाई अगर डिस्काउंट हम दे रहे हैं तो पहली भाव, पहला अनुमान तो यही होता है ना कि डिस्काउंट देने से हमारी सेल बढ़ जाएगी, डिस्काउंट देने से हमारी सेल बढ़ जाएगी। मूल थिंक ये नहीं रहता कि डिस्काउंट देने से कुछ लोग जो दस हजार की पैंट नहीं खरीद पा रहे आठ हजार की खरीद लेंगे। हाँ खरीद लेंगे सही है, लेकिन हमारे लिए डिस्काउंट सबके लिए होता है, तो डिस्काउंट सभी को लाभान्वित करता है, डिस्काउंट के लिए सभी लोग आकर्षित होते हैं। तो डिस्काउंट यानी छूट की पेशकश अच्छे छात्रों को भी आकर्षित करेगी, ये अनुमान अंतर्निहित माना जाएगा, ये अनुमान अंतर्निहित माना जाएगा। दूसरा, जो छात्र कोचिंग क्लासों की फीस अदा करने में असमर्थ हैं वह भी इस क्लास में शामिल हो सकते हैं, तो वह भी इस क्लास में शामिल हो सकते हैं। क्या ये अनुमान निकालना सही है? क्या ये अनुमान निकालना सही है? आप में से तर्क देंगे, आप में से तर्क देंगे कि हाँ भाई, ओ, मान लो दस हजार फीस ना दे पा रहे हो, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाए तो आठ हजार फीस दे सकते हैं, है ना। तो आप इसको सही भी कुछ लोग कर सकते हैं। वास्तव में ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि इसने कह रखा है कि जो छात्र कोचिंग क्लासों की फीस अदा करने में असमर्थ, यानी फीस अदा करने में असमर्थ का मतलब ये नहीं कि दस हजार, फीस का मतलब फीस है, वो चाहे दो हजार हो कि दस हजार, मतलब जो फीस के नाम पर कुछ ना दे पाए वो भी इस छूट का लाभ उठा पाएँगे, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट ही तो डिस्काउंट है। तो अगर जो फीस देने में ही सक्षम नहीं है तो फिर उनको हंड्रेड परसेंट के डिस्काउंट से कम में बात नहीं बनेगी, तो उनके लिए हमें हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट देना होगा। बीस परसेंट से वो हमारे साथ नहीं जुड़ेंगे, यानी ये अनुमान अंतर्निहित नहीं माना जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर सेंटेंस ये होता, यहाँ पर सेंटेंस हो, हो होता कि आर्थिक रूप से कमजोर छात्र भी छूट का लाभ ले सकते हैं, तो ये सही हो जाता। किस आधार पर कि भाई दस हजार फीस थी, अब दो हजार की छूट मिल गई, बीस परसेंट डिस्काउंट हो गया, तो आठ हजार रुपए, चलो दस हजार नहीं अफोर्ड हो रहा था, आठ हजार किसी तरह कर सकता है।
बात समझ रहे हैं? तो कहने में बड़ा आसान होता है कि अगर आठ हज़ार कर लेंगे तो दस हज़ार भी कर लेंगे। नहीं, हो सकता है आठ हज़ार ही वो किसी तरह कर रहा हो तो फिर दो हज़ार के लिए फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो अगर ये होता कि आर्थिक रूप से कमज़ोर छात्र उठा सकते हैं लाभ तो सही हो जाता। लेकिन यहाँ पर फ़ीस अदा करने में असमर्थ छात्र उठा पाएँगे, यह सही नहीं होगा। तो पहला सही और दूसरा गलत। तो हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए कि यदि केवल पूर्व धारणा पहला अंतर्निहित है। ठीक है? बहुत सिंपल और शानदार तरीके से समझिए, जवाब आपको खुद ब खुद दिखाई देने लगेंगे। अगला देखें, एक स्टेटमेंट है कि स्वयं को पूर्णतया यानी पूरी तरह स्वस्थ रखने के लिए हमारे योग संस्थान में प्रवेश लीजिए। स्वयं को पूरी तरह से स्वस्थ रखने के लिए हमारे योग संस्थान में प्रवेश लीजिए। यह एक विज्ञापन के थ्रू ऐड है, यानी एक उपरोक्त लाइनें एक ऐड है, एक विज्ञापन है। क्या है कि विज्ञापन में ऐड दिया गया है कि अगर आप पूरी तरह से खुद को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो हमारे योग संस्थान यानी हमारे यहाँ आकर के हमारे योग संस्थान में एडमिशन ले लें। तो ये विज्ञापन है। पहली बात, कथन को खूब पढ़ो, खूब समझो, खूब निचोड़ो, क्योंकि हमारे सभी जवाब कथन में ही छिपे होते हैं, तो इसलिए कथन को जितना बेहतर हम समझेंगे उतना बेहतर हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसके आधार पर उतना बढ़िया हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो यहां पर देखें, पहली पूर्वधारणा कि लोग दवा लेने के बजाय व्यायाम को प्राथमिकता दे सकते हैं। इसके अंदर एक भाव छिपा है, इस भाव को समझना तब निर्णय लेना। इस दो लोग दवा लेने के बजाय इसके इसमें एक भाव छिपा है कि लोग बीमार होकर दवा खाने के बजाय व्यायाम को प्राथमिकता दे सकते हैं, इसका भाव ये है। अब देंगे या नहीं देंगे, ध्यान रखना, फिर से नजरिया क्लियर रहे, देने देंगे या नहीं देंगे ये तो निष्कर्ष का तरीका हुआ ना, परिणाम की बात हुई कि देंगे कि नहीं देंगे। हमें यहां से देखना है कि अगर आप मान लो इसी योग संस्थान के संचालक आप होते और आप इसी लाइन के साथ ऐड करते तो आपके अंदर क्या भाव होता। आपने क्या कहा है? स्वयं को पूरी तरह स्वस्थ रखने के लिए हमारे योग संस्थान में प्रवेश लें। अगर आप इस लाइन के साथ, इस सेंटेंस के साथ अपना प्रचार कर रहे हैं, प्रचार करने के लिए, ऐड के लिए, विज्ञापन के लिए आपने खर्चा किया होगा ना, तो अगर आप इसी सेंटेंस के साथ ऐड करना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आप इस सेंटेंस के आधार पर लोगों तक ये भाव पहुंचाना चाहते हैं कि भैया बीमार हो, दवा खाओ, शरीर और पैसा दोनों खत्म हो, उससे अच्छा है कि योग को अपनाए रखो, बीमारी ही नहीं होगी, तो ना बीमारी होगी ना दवा खाएंगे। यानी आपके अंदर ऐड करते समय यह भाव छिपा होगा कि लोग दवा लेने के बजाय व्यायाम को प्राथमिकता दे सकते हैं, इसीलिए तो आपने दिया है।
ध्यान से देखना, आपको इस नजर से भाव देखना, इस जो कथन आपने बोला है, जो प्रचार का लाइन आपने चुना है, उस क्यों भाव, उसका भाव, उसका औचित्य क्या होगा। तो लोगों को आप जोड़ने के लिए ऐसा कर रहे हैं तो कौन से लोग जुड़ेंगे और आपकी लाइन को देखकर कौन से लोग जुड़ेंगे? यही कि भैया बीमार होकर दवा खाएं, पैसे और शरीर दोनों का नुकसान करने से बजाय अगर योग को स्वीकार किए रहें तो बीमार होने से ही बच जाएंगे, तो शरीर भी स्वस्थ रहेगा और आर्थिक रूप से पैसे का दबाव नहीं दवा के ऊपर खर्च होगा। तो निश्चित रूप से ये भाव आपके अंदर इस विज्ञापन का छुपा होगा कि लोग बीमार होकर दवा लेने के बजाय व्यायाम को प्राथमिकता दे सकते हैं। तो निश्चित रूप से पहला अनुमान सही हो जाएगा। दूसरे अनुमान पर आए, लोगों में योगाभ्यास के बारे में काफी हद तक जागृति है। अब आप बताओ कि आप इस अनुमान को लेकर के क्या कहेंगे, ये अनुमान सही होगा या गलत होगा? फटाफट से बताएं कि ये अनुमान सही होगा या गलत होगा। तो आप, मुझे पता था कि आप इसे गलत चुन लेंगे, मुझे पता था कि आप इसे गलत चुन लेंगे। नहीं, ये भी सही है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा डीप भाव छुपा है। कैसे सही होगा, आइए हम उसे समझते हैं। अगर एक विज्ञापन हो जाए, सपोज एक विज्ञापन आए कि अगर कोई कोचिंग वाला ऐड करे कि हम एसएससी की सर्वश्रेष्ठ कोचिंग कराते हैं, जो कि आए दिन आपने देखा होगा लोग करवाते भी रहते हैं। अगर एक विज्ञापन हो कि हम एसएससी की सबसे अच्छी कोचिंग कराते हैं, तो इस विज्ञापन के आधार पर अगर अनुमान आपको ये लगाना हो कि छात्रों को एसएससी के बारे में सामान्य जानकारी है या एसएससी के बारे में सामान्य जागृति है, तो क्या इस सही माना जाएगा कि गलत? वास्तव में हो सकता है कि काफी बच्चे एसएससी का फुल फॉर्म तक ना जानते हो, तैयारी करने आए हों, ये तो परिणाम की बात है। लेकिन अगर अगर एक व्यक्ति केवल एसएससी या एक कोचिंग वाला केवल एसएससी कह रहा है कि हम एसएससी की सबसे अच्छी कोचिंग कराते हैं, तो उसका ये भाव है ना कि हमारे एसएससी कहने से छात्र समझ जाएंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। बाकी अगर उसको ये भाव होता कि हमारे एसएससी कहने से नहीं समझेंगे, तो एसएससी के साथ साथ उसके फुल फॉर्म या उसके आ, कुछ चीजें और व्याख्या के रूप में वो बताता। उसने कुछ नहीं बताया ना, उसने केवल एसएससी का जिक्र किया, तो इसका भाव ये निकलता है कि छात्रों को एसएससी के बारे में सामान्य जागृति या सामान्य जानकारी है। है कि नहीं? फिर ध्यान से समझना, है कि नहीं ये अलग मुद्दा है, है कि नहीं ये अलग मुद्दा है। लेकिन अगर आप केवल एसएससी का नाम लेकर ऐड कर रहे हैं तो आपके आधार पर यह अनुमान है कि छात्रों को एसएससी की जानकारी है।
ठीक यहाँ अगर आप केवल योग संस्थान का ज़िक्र कर रहे हैं और योग के बारे में कोई बात नहीं बता रहे हैं और इसी के बाद आप पैसे खर्च करके ऐड कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको पता है कि हमारे योग संस्थान या योग कहने से लोग जान जाएँगे कि मैं सामान्यतः किसकी बात करना चाह रहा हूँ। अर्थात लोगों में योगाभ्यास के बारे में काफ़ी हद तक जागृति है, यानी दूसरा अनुमान भी पूरी तरह से सही है। और इसलिए हमारा जवाब ऑप्शन सी होगा कि यदि एक और दो दोनों अनुमान अंतर्निहित हैं। राइट? तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा? Option C. अगला क्वेश्चन देखें। कथन है, साफ़ वर्ड के लिए रिया कोल्ड क्रीम इस्तेमाल कीजिए, एक विज्ञापन। साफ़ वर्ड का मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर साफ़ वर्ड का मतलब सुंदर चेहरा। ठीक है? साफ़ वर्ड के लिए सुंदर शरीर, सुंदर चेहरे का भाव आ जाएगा। तो सुंदर चेहरे का सुंदर शरीर के लिए रिया कोल्ड क्रीम इस्तेमाल करें। इसका मतलब ये रिया कोल्ड क्रीम का विज्ञापन कर रहा है, ठीक है? आगे विज्ञापन लिखा भी है कि रिया कोल्ड क्रीम का, अपनी क्रीम का विज्ञापन कर रहा है, कौन सा? देखो, जब भी कोई विज्ञापन देता है तो कोई ना कोई प्रलोभन देता है। इसको टैगलाइन कहते हैं। टैगलाइन कुछ करता नहीं है, टैगलाइन लोगों को आकर्षित करने का भाव बनाता है। जैसे बचपन में आप सबने देखा होगा, लाइफ बॉय है जहाँ तंदुरुस्ती है वहाँ। तो क्या आप यकीन मानते हो कि लाइफ बॉय लगाने से तंदुरुस्त हो जाएगा आदमी? लेकिन लोग उसी की तरफ़ झुकाव करते हैं, ठीक है? लक्स का ऐड आता था तो ऐश्वर्या राय को नहाते दिखाई देता था। क्यों दिखाई देता था? उसे पता था कि ऐश्वर्या राय नहाते दिखेंगी तो बहुत सारे युवा, बहुत सारे युवतियाँ जो ऐश्वर्या राय की फ़ैन हैं, उनके आधार पर लक्स साबुन खरीदेंगी। जबकि वही ऐश्वर्या राय उस लक्स साबुन से एक बार नहाने या दिखाने के लिए कैमरे पर लाखों करोड़ों रुपए लेती है। वो पैसे ले करके साबुन लगा रही है और हम उसी का देख करके पैसे खर्च करके साबुन लगाते हैं। तो ये तो सीधे फंडे हैं लोगों को आकर्षित करने के लिए, ठीक है? तो यहाँ पर, यहाँ देखें, साफ़ वर्ड के लिए रिया कोल्ड क्रीम इस्तेमाल कीजिए। ये आपको विज्ञापन दे रहा है कि भैया अगर सुंदर चेहरा चाहते हैं, सुंदर चेहरा चाहते हैं तो रिया कोल्ड क्रीम इस्तेमाल करिए। ये विज्ञापन है। तो इस विज्ञापन के आधार पर अनुमान देखें, तीन अनुमान दिया गया है। तीन में से हमें चयन करना है। पहला क्या है? लोग साफ़ वर्ड के लिए क्रीम इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। पसंद करते हैं कि नहीं करते हैं, ये तो कंक्लूजन की बात है।
ठीक है, ये अलग मुद्दा है कि हम दावा कर पाए, पसंद करें कि नहीं, लेकिन हमें अनुमान के तहत देखना है। और अगर यहां पर कथन में कहा गया है कि साफ वर्ड के लिए, सुंदर शरीर के लिए वो विज्ञापन कर रहा है, तो इसका मतलब है कि विज्ञापनकर्ता के मन में अनुमान है कि लोग साफ वर्ड के लिए क्रीम इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। उस विज्ञापन देने वाले की मानसिकता को रीड करिए तो अपने आप सहज रूप में अनुमान निकलता है कि लोग साफ वर्ड के लिए क्रीम इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। यानी पहला अनुमान हमारा सही हो जाएगा। दूसरा, लोग आसानी से मूर्ख बन जाते हैं। ये आप जानते हैं कि ये बहुत कड़वा सच है, ये बहुत कड़वा सच है, लेकिन इसके साथ भाई मेरे इस बात पर ध्यान रखना कि ये कभी भी सही नहीं माना जाएगा। रियल में ये सच है, लेकिन सैद्धांतिक तौर पर लोगों को बेवकूफ भले हो लेकिन बेवकूफ माना नहीं जाएगा। इस बात को आप ध्यान में रखना कि लोगों को, उपभोक्ताओं को बेवकूफ कभी नहीं माना जाएगा सैद्धांतिक तौर पर। जबकि आप देख रहे हैं कि उपभोक्ताओं को बेवकूफ बनाने के लिए ही कंपनियां तरह तरह के कार्य कर रही हैं और लोग बेवकूफ बन भी रहे हैं। रियल है, सच तो है, लेकिन ये सच माना नहीं जाता सैद्धांतिक रूप में, तो ऐसी लाइनें हमेशा गलत हो जाएंगी। तीसरा है, लोग विज्ञापन के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं। अनुक्रिया, अनुक्रिया मतलब पॉजिटिव रिस्पांस, अनुक्रिया यानी पॉजिटिव रिस्पांस। लोग विज्ञापनों के प्रति रिस्पॉन्ड करते हैं, पॉजिटिव प्रक्रिया, पॉजिटिव रिस्पांस दिखाते हैं, ठीक है, दिखाते हैं कि नहीं अलग मुद्दा है, लेकिन ऐड का भाव यही होता है कि लोग विज्ञापनों के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं। अगर आप कोई बात ऐड देंगे, किसी बात को ऐड, आप मान लो अपनी गाड़ी बेचनी हो, अगर आप ऐड दे रहे हैं तो क्या मानकर ऐड दे रहे हैं? यही मानकर ऐड देंगे ना कि लोग विज्ञापन का जवाब देंगे। हो सकता है कि एक भी बंदा रिस्पांस ना करे, एक भी बंदा उसमें रुचि ना जगाए, लेकिन इसलिए तो जब आप विज्ञापन दिए होंगे तो आपके मन में यह अनुमान तो नहीं रहेगा ना। ये तो कंक्लूजन की बात है कि हो सकता है कई लोग रिस्पांस दे, हो सकता है कोई ना दे, लेकिन विज्ञापन देने का अनुमान तो यही था कि लोग विज्ञापन का रिस्पांस देंगे। तो एक किसी भी विज्ञापन में ये हमेशा सत्य वाला अनुमान है। कोई भी विज्ञापन हो तो ये वाला अगर आ जाए तो हमेशा सत्य माना जाएगा। तो यहां पर दूसरा गलत होगा, पहला और तीसरा सही। तो पहला और तीसरा कहां है? Option D is right, option D हमारा सही जवाब हो जाएगा। अगला देखें, स्टेटमेंट कथन क्या है कि यदि तुम स्वस्थ रहना चाहते हो तो तंबाकू युक्त पदार्थ का सेवन बंद करो। यदि तुम स्वस्थ रहना चाहते हो तो तंबाकू युक्त पदार्थ का सेवन बंद करो, ठीक है। आगे डैश देकर के कहता है एक डॉक्टर ने रोगी से कहा, एक डॉक्टर एक रोगी से कहता है क्या कि यदि तुम स्वस्थ रहना चाहते हो तो तंबाकू का प्रयोग या तंबाकू युक्त पदार्थ का प्रयोग बंद करो।
ठीक है, तो इसके सूचना के आधार पर, इस कथन के आधार पर पहला अनुमान देखें, डॉक्टर तंबाकू का सेवन नहीं करता है। क्या डॉक्टर तंबाकू का सेवन नहीं करता है, क्या यह अनुमान निकलेगा? ये अनुमान निकलेगा? वास्तव में ध्यान रखना, ये डॉक्टर का प्रोफेशन है, उसका व्यवसाय है, तो जो वो बातें बताएगा वो रोगी के स्वास्थ्य की दृष्टि से बताएगा, उसके साथ ये शर्तबंदी नहीं है कि जो वो कर रहा हो वही खुद बताए। एक सामाजिक कार्यकर्ता, एक घर गांव का बुजुर्ग कोई शिक्षा दे तो ये माना जाएगा कि इसका पालन वह भी करता है, लेकिन डॉक्टर और वकील अपने पेशेंट, अपने क्लाइंट को कोई निर्देश दे रहे हों तो इसका मतलब ये कतई नहीं कि वह भी इसका पालन करेंगे। ठीक है, वह भी इसका पालन करेंगे। अब आप कहो कि नहीं सर, डॉक्टर अगर करता होगा तंबाकू का सेवन तो कैसे रोकेगा? डॉक्टर ने रोगी के स्वास्थ्य की दृष्टि से उसे सलाह दिया हुआ है, अपने लिए नहीं। तो इसलिए यहां डॉक्टर की बात इसमें शामिल नहीं। डॉक्टर तंबाकू का सेवन कर भी सकता है अथवा नहीं भी, इससे हमारा कोई यहां मतलब नहीं है। अगर डॉक्टर के ऊपर भी आप यही शर्तबंदी लागेंगे कि भाई वो नहीं करता तभी कहना चाहिए, करते हुए नहीं कहना चाहिए, तब ये आपके लिए हमारे लिए ही मुश्किल हो जाएगा। कैसे? और उससे ज्यादा मुश्किल डॉक्टर के लिए। आपको फीवर है, डॉक्टर ने इंजेक्शन तैयार किया कि एक इंजेक्शन लगेगा और जैसे लगाने के लिए इंजेक्शन आया आप उसका हाथ पकड़ लो, कहो डॉक्टर साहब ऐसे नहीं, पहले आप एक अपने लगाइए, तब तो बेचारे के लिए मुश्किल हो जाएगी ना। तो इंजेक्शन किसके लिए तैयार कर रहा है? रोगी के लिए, उस बीमारी के लिए, तो अपने को नहीं। तो इसलिए डॉक्टर उसका प्रोफेशन है, उसके आधार पर वो करता है कि नहीं करता है ये हम नहीं कहेंगे, ये अनुमान से बाहर है। दूसरा, रोगी तंबाकू का सेवन करता है, उसने क्या कहा है? पदार्थ का सेवन बंद करो। तो बंद करो से तात्पर्य है कि वह स्पष्टतः तंबाकू का सेवन करता होगा तभी तो बंद करेगा। अगर आप शराब नहीं पीते हो और डॉक्टर आपको सलाह दे दे कि भैया स्वस्थ रहना चाहते हो तो शराब बंद करो, तो आप कहोगे सर जी जूता चप्पल निकालें का? वो ये तभी कहेगा जब आपको उसे पता होगा कि आप ऐसा करते हैं। तो ये बंद करने की सलाह दे रहा है, तो इसका मतलब कि रोगी द्वारा ये क्रिया चालू है तभी तो बंद करने की सलाह देगा, यानी दूसरा अनुमान सही है। तो हमारा यदि केवल दूसरी पूर्वधारणा यानी ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा, है ना। अगला देखें, अगला कथन है कि यदि आप बढ़ती हुई जनसंख्या पर नियंत्रण लाना चाहते हैं तो इसके लिए सर्वप्रथम सभी लोगों को शिक्षित करना होगा। क्या कह रहा है कि अगर आप बढ़ती हुई जनसंख्या पर नियंत्रण लाना चाहते हैं तो सर्वप्रथम सबसे पहले सभी लोगों को शिक्षित करना होगा।
ये स्टेटमेंट है। पहला कंक्लूड, पहला अजम्पशन है, सभी लोग शिक्षित नहीं हैं। अगर एक कह रहा है कि सभी लोगों को शिक्षित करना होगा तो इससे स्पष्ट रूप में अनुमान निकलता है कि सभी लोग शिक्षित नहीं है, तभी तो शिक्षित करना होगा। होते तब कहाँ कहता कि सबको शिक्षित करना होगा। तो इसका मतलब पहला अनुमान स्पष्टतः सही है। दूसरा, अशिक्षा भी जनसंख्या बढ़ने का एक कारण है। अगर कथन में कहा गया है कि जनसंख्या पर नियंत्रण लाना है तो सबको शिक्षित करिए, तो इससे सीधा अनुमान निकलता है कि अशिक्षा भी जनसंख्या बढ़ने का एक कारण है। जब शिक्षा आएगी तो जनसंख्या पर कंट्रोल होगा, ये कह रहा है, तो इसका मतलब सीधे सीधे है कि अशिक्षा भी जनसंख्या का बढ़ने का एक कारण है। यानी दोनों अनुमान पूरी तरह से सही है, यानी हमारा जवाब ऑप्शन सी, हमारा आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गांव में पीने के पानी की गंभीर कमी की समस्या पर चर्चा करने के लिए गांव के सरपंच ने सभी परिवार के परिवारों के मुखियाओं की बैठक बुलाई है। गांव में पीने के पानी पर गंभीर पीने की पानी की गंभीर कमी के कारण सरपंच द्वारा सभी परिवार के मुखियाओं की बैठक बुलाई गई है, ये स्टेटमेंट में कहा गया है। पहली पहला अनुमान क्या है कि विभिन्न समस्याओं के बारे में चर्चा करने के लिए सरपंच ने ऐसी बैठक पहले भी की थी। क्या इसके आधार पर हमें दावा कर लें कि पहले भी ऐसी बैठक सरपंच ने की थी? अब इस कथन के आधार पर, याद रखना हमें कथन पर ही रहना है, इस कथन के आधार पर इस बार उसने बुलाया है ये सही है, लेकिन इससे पहले उसने बुलाया था कि पहली बार बैठक बुलाई है, इस बात का जिक्र कथन के आधार पर नहीं मिल रहा है, तो इसलिए हम इसको दावे के साथ सही नहीं कह सकते। दूसरा, हो सकता है अधिकांश परिवार को एक मुखिया सरपंच द्वारा बुलाई गई बैठक में भाग ले, तो पॉजिटिव चीजें माना जाता है कि अगर सरपंच ने बुलाया है तो ये संभावना तो मानी जाएगी कि सभी लोग, सभी परिवार के मुखिया सरपंच की बैठक में भाग लेंगे, यानी दूसरा सही हो जाएगा। तो केवल दूसरा यानी ऑप्शन बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें। राज्य गर्मी की भीषण लहर से गुजर रहा है, राज्य गर्मी की भीषण लहर से गुजर रहा है, इसे देखते हुए सरकार ने तत्काल प्रभाव से अगले पखवाड़े, पखवाड़ा मतलब पंद्रह दिन, पखवाड़ा एक पखवाड़ा मतलब पंद्रह दिन, एक पाक पंद्रह दिन, तो अगले पखवाड़े तक के तक सारे स्कूलों को बंद करने के लिए कहा है। भीषण गर्मी है जिसकी वजह से सरकार ने सरकार ने अगले पखवाड़े तक यानी पंद्रह दिन के लिए सारे स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया है कि पंद्रह दिन के लिए सारे स्कूल बंद रखे जाएं। क्यों? क्योंकि भीषण गर्मी की लहर चल रही है। अभी गर्मी में भीषण में लू में चलेगा, लू चलेगा, गर्मी रहेगी तो निश्चित रूप से बच्चों को नुकसान हो सकता है, बीमार हो सकते हैं। इसी के लिए प्रशासन ऐसे कदम उठाता है। ये हमारे साथ, आपके साथ भी होता रहा होगा, इस बात को आप अच्छी तरह समझ सकते हैं। तो उसी तरह का एक स्टेटमेंट लेकर के दिया गया है। अब जरा अजम्पशन पहला देखें, हो सकता है गर्मी की लहर एक पखवाड़े से ज़्यादा ना चले। तो अगर अगर एक पखवाड़े तक के लिए सरकार ने आदेश दिया है तो क्या मानकर दिया होगा कि एक पखवाड़े तक सामान्यतः स्थिति बहाल हो सकती है, सामान्य हो सकती है। यानी पहला अनुमान आपका सही है, हो सकता है। अगर यहां पर कहता कि पंद्रह दिन के लिए, पंद्रह दिन बाद गर्मी ठीक हो जाएगी, सामान्य पड़ने लगेगी, तो इसका हम दावा नहीं कर सकते थे, इसका हम दावा नहीं कर सकते कि पंद्रह दिन बाद गर्मी कम ही हो जाएगी। लेकिन हाँ, अनुमान तो कर ही सकते हैं ना, तो ये तो सही है। दूसरा, हो सकता है छात्रों के माता-पिता एक पखवाड़े के बाद भी अपने बच्चों को स्कूल नहीं आने देंगे, तब तो ये तो निगेटिव थिंक हो गया ना, ये तो निगेटिव थिंक हो गया भाई, वो नहीं आने देंगे, आने देंगे। क्या इसके आधार पर पंद्रह दिन के लिए इसीलिए बंद किया गया है कि इसके आधार पर ये अनुमान लिखे पंद्रह दिन के बाद भी नहीं भेजेंगे? नहीं ना, ये तो कथन से बाउंस है ना, बाहर है, तो ये गलत हो जाएगा और हमारा सही होगा पहला ऑप्शन ए, केवल एक। ठीक है, क्लियर है? क्लास अच्छी लग रही है तो आप देखो इसी तरह शानदार तरीके से चीजों को आप क्लियर करते जाना। ठीक है, एक बार वीडियो को शेयर कर दो भाई और अपने साथियों को जोड़ लो, संख्या हुजूम बनाओ। जब और भी आपके साथी जुड़े रहते हैं तो खटाखट प्रश्न का जवाब देने में आपको और बेहतर लगता है और हमारे लिए एनर्जी का भी काम करता है। तो फटाफट से एक बार वीडियो को शेयर जरूर करें। अगला क्वेश्चन देखें, स्टेटमेंट कथन है, आजकल कई प्रवेश परीक्षाएं ऑफलाइन से ऑनलाइन परीक्षाओं में धीरे-धीरे परिवर्तित हो रही हैं। और ये रियल में भी हम आप देख रहे हैं कि ऑफलाइन वाले एग्जाम्स जो होते थे ऑफलाइन, अब धीरे-धीरे सारे एग्जाम ऑनलाइन की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। अब ऑफलाइन की स्थिति संख्या कम होती है, बहुत गिने चुने एग्जाम रह गए हैं, वरना सबके सब ऑनलाइन की तरफ। तो उस वही उसी दशा को स्टेटमेंट में बनाकर दिया है। पहला अजम्पशन देखें, ऑनलाइन प्रणाली, प्रणाली अधिक कुशल है। जब हम कोई चीज अपनाते हैं, जब पुरानी चीजें छोड़कर कोई नई चीज अपनाते हैं, तो निश्चित रूप से ये भाव होता है कि पहले प्रणाली वाली प्रणाली की अपेक्षा ये वाली प्रणाली ज्यादा बेहतर है। तो जब ऑफलाइन से ऑनलाइन परीक्षाओं में कन्वर्ट किया जा रहा है तो इसका सेंस पॉजिटिव में ही रहेगा, यानी निश्चित रूप से ऑनलाइन ऑफलाइन की अपेक्षा ज्यादा कुशल है। यानी पहला अनुमान सही होगा कथन के आधार पर। दूसरा देखें, ऑनलाइन प्रणाली और अधिक रोजगार के अवसर पैदा करेगी।
ऑनलाइन प्रणाली से रोज़गार कैसे पैसा होगा? जब यहाँ पर देखो कथन के आधार पर अगर प्रवेश परीक्षाएँ ऑफलाइन से ऑनलाइन में करवाई जा रही हैं, केवल परीक्षा पैटर्न बदलने से ऑनलाइन रोज़गार कैसे दे देगा जी? इसका ज़िक्र तो इसका तो दावा हम कथन के आधार पर नहीं कर सकते ना, बिल्कुल नहीं। तो यहाँ भी केवल पहला, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला, ये देखें, एक क्वेश्चन हाईटेक में आया था, ये क्वेश्चन नए एग्जामों में आया है। आपको बता दें, ये यूपी ट्रिपल एस सी में आया है। क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन कुछ इस तरह से आ रहे हैं। मैंने आपको क्वेश्चन इसीलिए दिखाया कि आप ऐसे क्वेश्चनों को भी लेकर थोड़ा सा क्लियर रहिए, थोड़ा सा समझ के रखिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस मुहावरे या कहावतों के आधार पर दे रहे हैं, फैक्चुअल अर्थ के नहीं, भावात्मक अर्थ के आधार पर दिए जा रहे हैं। तो इनको भी आप पढ़ करके इनके साथ जुड़ने का भाव रखें। स्टेटमेंट है, क्या होगा से बेहतर है ओह। अब आपके लिए मुश्किल तो यही होगा कि ये कहना क्या चाहता है, क्या होगा से बेहतर है ओह, तो इसका सेंस क्या है? और जब तक हम इसके सेंस, इसके भाव को अच्छी तरह से नहीं समझेंगे, इसके आधार पर कंक्लूजन हो या अजम्पशन हो, इसको हम देखने या लेने का हमारा मतलब ही क्या रहा? क्योंकि उसी कथन के आधार पर तो हमें देखना है, और अगर कथन का ही भाव स्पष्ट ना हो, कथन के ही सेंटेंस को हम अच्छी तरह से ना समझ पाएं, तो फिर उसके आधार पर हम अजम्पशंस या कंक्लूजन कैसे तय कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। और अगर कर भी लिए तो रिस्की रहेगा कि पता नहीं हमारा जवाब सही होगा या नहीं होगा। तो आइए सेंटेंस समझें। यहां पर देखें, यही है जो क्वेश्चन को धीरे धीरे हाईटेक बनाता जा रहा है। कह रहा है क्या होगा से बेहतर है ओह, अर्थात ये इशारा कर रहा है कि कोई कार्य आपको करना है, कोई कार्य आपको करना है और आप सोचे कि पता नहीं कर पाएंगे कि ना कर पाएंगे, क्या होगा, क्या रिजल्ट होगा। ये कहना चाहता है कि ऐसे बैठकर सोचने से अच्छा है कि कर करके अगर हार भी हो जाती है तो आप क्या कहें, ओह नहीं हो पाया। लेकिन ये इसका, इस कथन का सेंस है कि बैठकर क्या होगा सोचने से अच्छा है कि करके अगर असफल भी हुए, यानी ओह भी कर गए, असफल, ओह का मतलब असफल हो जाना, यानी कहना चाहता है कि खाली बैठकर क्या होगा सोचने से बजाय करके असफल हो जाना भी बेहतर है, करके असफल हो जाना भी बेहतर है। बैठे बैठे खाली सोच के से अच्छा है कि हम करके हार भी जाएं, असफल भी हो जाएं, तब भी अच्छा है। ये कह रहा है हमारा स्टेटमेंट। ध्यान से समझना, क्या होगा से बेहतर है ओह।
यानी क्या होगा, इसका परिणाम क्या होगा, हम एग्जाम देंगे, तैयारी करें, नौकरी पाएंगे कि नहीं, इससे बेहतर है कि हम करें, मेहनत करें, सफलता पाने के लिए पूरा जोर लगाएं और बाद में जो होगा सो देखा जाएगा। बात समझ में आई? तो क्या होगा से बेहतर है ओ, खाली बैठने से, खाली बैठने से कहीं अच्छा है करके असफल भी हो जाना। ये कहना चाहता है स्टेटमेंट। और जब तक ये भाव आप क्लियर नहीं करेंगे तब तक अनुमान नहीं सही होगा, और अगर भाव क्लियर हो गया तो अनुमान बड़े सटीक, बड़े सही तरीके से आपका क्लियर हो जाएगा। तो यहां पर देखें, अब पहला अनुमान, पहली धारणा क्या है? समस्याओं को देखकर छोड़ने से पहले आपको प्रयास करना चाहिए। अभी अभी जो हम लोगों ने कथन का भाव स्वीकारा, भाव समझा, उस भाव के आधार पर देखें तो एकदम फैक्ट बैठ रहा है कि समस्याओं को देखकर छोड़ने से पहले आपको प्रयास करना चाहिए। ठीक है, यानी पहला अनुमान, पहली धारणा पूरी तरह से सही है कथन के आधार पर। और दूसरा देखें, दूसरा, यदि आप असफल होते हैं तो भी आप सीखेंगे कि समस्या से कैसे निपटा नहीं जा सकता। इसका मतलब यह है कि अगर आपने कोई काम किया और आप असफल हो गए, तब भी कम से कम आप इतना तो जान पाएंगे कि कम से कम इस तरीके से ये काम नहीं होगा, यह भी तो असफल होगा, यह भी तो क्लियर करेगा। ध्यान से समझें, यदि आप असफल होते हैं तो भी आप सीखेंगे कि समस्या से कैसे निपटा नहीं जा सकता, यानी ये नेगेटिविटी में पॉजिटिविटी ढूंढना। ठीक है, मैंने कहीं पढ़ा था, मैंने कहीं पढ़ा था कि जब एडिशन, एडिशन कोई प्रयोग कर रहे थे और उनका बताते हैं बल्ब का प्रयोग कर रहे थे, तो एक हजार कुछ या दस हजार कुछ, मुझे आंकड़ा ठीक से याद नहीं इस समय, लेकिन ऐसा ही कुछ था। मान लो एक समझने के लिए मान लो दस हजार पच्चीस, ठीक है, तो दस हजार पच्चीस प्रयोग उनके असफल हुए थे, दस हजार पच्चीस प्रयोग असफल हुए थे, तो उसके बाद उनको सफलता मिली। तो उसके बाद किसी दोस्त ने किसी फंक्शन में मजाक मजाक में कहा कि यार तुम्हारा दस हजार पच्चीस प्रयोग जो किए हो वो तो बेकार गया, वो तो असफल हो गया, वो तो किसी काम का नहीं रहा। तो एडिसन ने मुस्कुराते हुए कहा कि नहीं जी, वो बेकार नहीं गया, मुझे पता है, उसी प्रयोग से पता चला कि इस बल्ब का आविष्कार उस दस हजार पच्चीस तरीकों से कभी नहीं हो सकता।
तो कहने का मतलब पॉजिटिविटी, निगेटिविटी में भी पॉजिटिविटी ढूंढ लेना कि आखिर हमें असफलता भी कुछ ना कुछ सिखाते हैं। जैसे आप चलते हो, सुनते हो, अक्सर कहावत सुनते हो कि ठोकरें इंसान को चलना सिखाती है, ठोकरें इंसान को चलना सिखाती हैं। भैया ठोकरों से व्यक्ति सबक ले तब चलना सिखाएँगी, वरना ठोकरें घुटने तोड़ देंगी, चलना वलना नहीं सिखाएँगी, है ना। तो जब हम सबक लें तब, तो ये भी हमारे लिए पूरी तरह से कथन के आधार पर सही माना जाएगा। तो पहला और दूसरा दोनों अंतर्निहित हैं, दोनों सही माने जाएँगे। अगला, बहुत सी किताबों की दुकानें बंद होती जा रही हैं क्योंकि उनकी बिक्री कम होती जा रही है और दुकानों का किराया बढ़ रहा है। ध्यान से समझे, बहुत सी किताबों की दुकानें बंद होती जा रही हैं क्योंकि उनकी बिक्री कम होती जा रही है और दुकानों का किराया बढ़ रहा है। ये स्टेटमेंट है, कथन है, जिसके आधार पर पूर्व धारणा है पहला, लोगों में पढ़ने की आदत कम हो रही है। बहुत सी किताबों की दुकानें बंद हो रही हैं क्योंकि उनकी बिक्री कम हो रही है। तो बिक्री कम हो रही है तो इसका सीधा सा मतलब है कि पढ़ने की आदत लोगों में कम हो रही है। तो ये अनुमान तो निकलता है। दूसरा कि किताबों की दुकानों का शुद्ध लाभ कम हो रहा है, तो ये कंक्लूजन है, ये अनुमान नहीं है। कंक्लूजन के आधार पर यह सही है कि बिक्री कम हो रही है, दुकान का किराया किराया बढ़ रहा है तो शुद्ध लाभ कम हो रहा है, लेकिन ये कंक्लूजन है, परिणाम है ना। हम अनुमान में इसका औचित्य ढूंढते हैं या इसका पहले का भाव ढूंढते हैं, तो पहले का भाव ये नहीं, ये बाद का भाव होगा, इसलिए ये गलत हो जाएगा, ये कंक्लूजन में हो जाएगा, अजम्पशन में नहीं। तो हमारा जवाब होगा केवल पहली पूर्वधारणा सही है। कौन सा? केवल पहली पूर्वधारणा सही है, है ना, केवल पहली ही पूर्वधारणा सही है। क्लियर है? ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए कथन को पढ़ें और यह बताएँ कि कौन सी धारणा कथन में अंतर्निहित है। तो ये भी स्पेशल क्वेश्चन है, ये भी आपका हाईटेक क्वेश्चन है जो नए क्लेवर में दिखाई दे रहा है, इसलिए इसको भी पढ़ने से पहले, कम से कम निर्णय लेने से पहले दो चार बार स्टेटमेंट को आराम आराम से पढ़ लो। और जब स्टेटमेंट को आप एक से अधिक बार पढ़ा करो तो आप ध्यान रखो कि उसको अलग अलग भाव में पढ़ा करो। एक ही जैसे पढ़ोगे तो एक ही जैसे अर्थ आएगा। कभी-कभी वही सेंटेंस अलग-अलग टोन में पढ़ लोगे तो अलग-अलग तरह से अर्थ दिखेगा, सबसे बेहतर अर्थ भी दिख जाएगा। तो फटाफट से इसको पढ़ें, कम से कम दो से चार बार जरूर पढ़ें, आराम से इस कथन को समझें, ठीक है। और आपको बता दें कि ये जो कथन है ये भी एक कहावत वाले अंदाज में है, फैक्चुअल वाले अंदाज में नहीं, कहावत वाले टोन में दे रहा है। तो याद रखें, कथन में कह रहा है सितारों के लिए लक्ष्य, थोड़ा सा यहां मिस होगा, ठीक है, सितारों के लिए लक्ष्य आप कम से कम चंद्रमा पर उतरेंगे। यानी यह कहना चाहता है कि अगर सितारों के लिए आप लक्ष्य रखते हैं, सितारा चंद्रमा से, सितारा यानी तारे चंद्रमा से दूर होते हैं। ये कहना चाहता है कि सितारों के लिए आप लक्ष्य रखेंगे, आप कम से कम चंद्रमा पर उतरेंगे। यानी कहना चाहता है कि अगर आप सितारों के लिए लक्ष्य रखते हैं तो कम से कम चंद्रमा पर उतरेंगे। अर्थात ये कहने का इसका भाव ये है कि जहाँ आपको पहुँचना है, आप सपने उससे बड़े देखो। बात समझ में आई? सपने आप उससे बड़े देखो। अगर आप अगर आप एक सिर्फ छोटी नौकरी के चक्कर में ही आप उलझे रहे तो वो नौकरी भी आपके लिए बड़ी मुश्किल से प्राप्त होगी, अगर होगी तो। लेकिन अगर आप उसको बेस तो बनाए रखिए, लेकिन आगे उनसे हायर बड़े एग्जामों के लिए भी उम्मीद रखें, उसके लिए प्लेटफॉर्म आप तैयार करें, तो आपके पहला वाला लाइन, पहला वाला उद्देश्य झटके में पूरा हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसे समझो कि अगर आपको कानपुर जाना हो और आप मानसिकता दिल्ली की बनाकर ट्रेन पे बैठो तो कानपुर बड़ी जल्दी पहुँच जाएगा। और केवल कानपुर के लिए ही मानसिकता बनाकर आप बैठो तो यहाँ से निकलने के बाद दो चार स्टेशन के बाद ही झांकना होगा कि अब आया, अब आया, अब आया, और पहुँचते पहुँचते मानसिक थकान उतनी हो जाएगी। तो इसका सेंस ये है, ध्यान से समझना, इसका सेंस ये है कि जो हमारा मानसिक भाव होना चाहिए वो हमारे जो लक्ष्य है, हमारे सपने, हमारे मानसिकता उनसे बेहतर होनी चाहिए, तो हमारे लिए उसे प्राप्त करना आसान हो जाएगा। लेकिन इसका अर्थ क्रियात्मक मत लगा लेना कि आपको कानपुर जाना है और दिल्ली का रिजर्वेशन करा के बैठ जाओ। एक क्रियात्मक नहीं, ये भावात्मक है। भावात्मक का मतलब यहाँ चंद्रमा और सितारे से कोई मतलब नहीं है, ना चंद्रमा से कोई मतलब है, ना सितारे से कोई मतलब है, है ना। ये इसका भावात्मक अर्थ लिया जाएगा। चंद्रमा और सितारे से कोई मतलब नहीं है। अगर आप चंद्रमा और सितारे के रूप में पढ़े तब तो गलत हो जाएगा। जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर आपको, आपको कानपुर उतरना है तो मानसिकता दिल्ली की बनाकर रखें, तो इसका मतलब ये नहीं कि दिल्ली और कानपुर को आप इसी रूप में, भैया आपको कानपुर जाना है, टिकट रिजर्वेशन दिल्ली का करा के बैठो, नहीं, ये तो पागलपन कहलाएगा, ये बेवकूफी कहलाएगी। ठीक है, मानसिकता की बात कर रहा है तो ये मानसिकता के आधार पर देखना है, भावात्मक अर्थ देखने हैं इसके। पहला देखें, लोग सितारों के लिए लक्ष्य रखते हैं क्योंकि वे चंद्रमा से बड़े होते हैं। तो ऐसी बात तो नहीं है ना, चंद्रमा और सितारा मैंने कहा आपका वैसे भी गलत हो जाएगा सीधे सीधे, इसका भा-, भावात्मक अनुमान सही होगा, तो ये नहीं, गलत। दूसरा, खगोलविद तारों पर जाने का लक्ष्य रखते हैं और चंद्रमा पर उतरते हैं।
अब आप खुद समझो कि कितनी बकवास सी बात है। खगोलविद जो है तारों के लिए इंस्ट्रूमेंट वगैरह कुल तैयार करें और उतर जाएँ चंद्रमा पर, तो ये तो पागलपन है ना। क्रियात्मक रूप में ऐसा नहीं होता। क्रियात्मक रूप में आपको कानपुर जाना है तो कानपुर का रिजर्वेशन कराएँगे, दिल्ली जाना है तो दिल्ली का रिजर्वेशन कराएँगे, चंद्रमा पर जाना है तो चंद्रमा के लिए तैयारी करेंगे, और तारों पर जाना है तो तारों की तैयारी करेंगे। ठीक है, तो इसका यह भावात्मक अर्थ लिया जाना है, शाब्दिक नहीं। तो शाब्दिक अर्थ दोनों के दोनों गलत हो जाएँगे और इस तरह हमारा निर्णय होगा कि ना तो धारणा एक और ना ही दो अंतर्निहित है, नाइदर वार नाइदर वन और दो टू, यानी दोनों के दोनों धारणा गलत है। ठीक है, तो ये रहा हमारा कंक्लूजन के बाद अजेम्पशन का चैप्टर। तो देखो, अगर आपको देखें ध्यान से, अगर इस बात को समझें तो जो हम लोग जिस बेस में तैयारी कर रहे हैं, जो इस एमटीएस का लक्ष्य बनाए हुए हैं, उस एमटीएस में न्याय वाक्य से एक क्वेश्चन मस्ट है और उसके साथ साथ निष्कर्ष या अजेम्पशन से भी उम्मीद रहती है। इसलिए मैंने आपको ये भी क्लियर करा दिया, कम से कम इतना कि आपके क्वेश्चंस आ जाए तो सामान्य तरीके से आप देख सकते हैं, जवाब निकाल सकते हैं। ठीक है, तो निश्चित रूप से आपको क्लास में आनंद आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। एक बार फिर से सबको आज के दिन होलिका दहन की सभी को, सभी स्टूडेंट को पूरे TARGET with alok परिवार की तरफ से आप सभी परिवारों को होलिका दहन की हार्दिक शुभकामनाएँ। मस्ती के साथ पूरा होली का त्यौहार एंजॉय करके लौटें। बस एक रिक्वेस्ट हमारी रहती है, सो आपसे भी रहेगी कि पूरी मस्ती के दौरान आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि आप एक एजुकेटेड पर्सन हैं, तो आपका मस्ती, आपकी हुड़दंग भी गंवारों जैसी नहीं होनी चाहिए, पढ़े लिखो जैसी हुड़दंग हो। ठीक है, तो मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए, आनंद बताइए। फिर मिलते हैं त्यौहार के बाद, तब तक के लिए जय हिंद।